नमस्कार, आप देख रहे हैं Prabhasakshi, मैं आपके साथ निधि अविनाश। साल 2021 खेल से लेकर बिजनेस जगत तक भारत के लिए काफ़ी शानदार रहा और इस शानदार पल में ऐसी कई चीज़ें भी हुई जिसने लोगों का दिल भी जीता। जहां खेल में ओलंपिक में भारतीय खिलाड़ियों ने अपने परफॉर्मेंस से इतिहास रच दिया, वहीं बिजनेस जगत में भारतीय मूल पराग अग्रवाल ने सीईओ का पद संभाल देश को और भी गर्व से महसूस कराया। आज हम आपको बताते हैं साल 2021 में हुए वो यादगार घटनाएं जिसने सभी का दिल जीता। सबसे पहले बात करेंगे ओलंपिक में भारतीय हॉकी टीम के प्रदर्शन की। भारतीय हॉकी खिलाड़ियों ने अपने शानदार प्रदर्शन से सभी लोगों का दिल जीता और जिसकी गाथा को हमेशा याद रखा जाएगा। आपको बता दें कि भारत ने पुरुष हॉकी में 41 साल बाद मेडल जीतने का कारनामा कर दिखाया। इस कारनामे ने न केवल देश बल्कि विदेश में भी कई लोगों का दिल जीता। पुरुष टीम ने ऐतिहासिक कांस्य पदक जीतकर भारत के चार दशकों के सूखे को खत्म किया, तो वहीं महिला हॉकी टीम ने चौथा स्थान हासिल कर इस खेल में एक बार फिर साबित करके दिखाया कि लड़कियां किसी से कम नहीं होती। इन जीतों में जब पीएम मोदी द्वारा फ़ोन कॉल कर टीम को बधाई दी गई तो वो शानदार पल इस साल के पन्नों में भी जुड़ गया, जिसे हमेशा याद किया जाएगा। 13 दिसंबर 2021 को भारत की हरनाज कौर संधू ने मिस यूनिवर्स का खिताब जीतकर भारत का दिल तो जीता ही, साथ ही देश को गर्व से महसूस कराया। ये दिन भारत कभी नहीं भूलेगा, क्योंकि इस दिन ये एक बहुत बड़ी खुशखबरी साथ लेकर आया था। देश की बेटी हरनाज ने जब मिस यूनिवर्स का ताज अपने सिर पर रखा तो ये भारत के हर लड़की के लिए शानदार पल से कम नहीं था। बता दें कि भारत ने 21 साल बाद इस खिताब को दोबारा अपने नाम किया। प्रधानमंत्री मोदी ने 13 दिसंबर 2021 को जब वाराणसी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का उद्घाटन किया तो इससे न केवल काशी बल्कि पूरे भारतवासी का दिल जीत लिया। भगवान भोलेनाथ की नगरी में काशी विश्वनाथ कॉरिडोर की आधारशिला प्रधानमंत्री मोदी ने 8 मार्च 2019 को रखी। बता दें कि ये कॉरिडोर प्रसिद्ध काशी विश्वनाथ मंदिर को गंगा नदी ललिता घाट से जोड़ता है। इसी से जुड़ी एक और यादगार पल बताते हैं। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 13 और 14 दिसंबर को काशी विश्वनाथ कॉरिडोर का लोकार्पण किया था। अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी के दो दिवसीय दौरे पर थे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी का ये दौरा अपने आप में सुर्खियों में रहा। इस दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने काल भैरव मंदिर में जाकर पूजा की थी। उसके बाद उन्होंने गंगा स्नान किया था और फिर काशी विश्वनाथ के दर्शन किए थे। प्रधानमंत्री मोदी ने अपनी इस यात्रा के दौरान ऐसे कई कार्य भी किए जिसकी वजह से वह सुर्खियों में रहे और उनकी जमकर तारीफ भी हुई। जैसे कि उन्होंने गंगा में डुबकी लगाई, पूरे विधि विधान के साथ पूजा अर्चना की और उसके साथ ही बनारस के विकास को देखने के लिए आधी रात को निकल पड़े।
इन तमाम वजह के साथ साथ प्रधानमंत्री एक और वजह से सुर्खियों में रहे और वह वजह थी दिव्यांग महिला के पैर छूने की। प्रधानमंत्री मोदी की एक तस्वीर सोशल मीडिया पर खूब वायरल हो रही थी, जिसमें वह एक दिव्यांग महिला के पैर छूते नजर आ रहे हैं। बता दें कि इस तस्वीर ने काफ़ी लोगों का दिल जीता है। दरअसल मोदी के वाराणसी दौरे के दौरान एक दिव्यांग महिला उनके सामने आती हैं, उनसे मिलती हैं और उनके पैर छूने की कोशिश करती हैं। इसी बीच प्रधानमंत्री मोदी ने उन्हें ये करने से रोक दिया और खुद ही उनके पैर छूने लग गए। पीएम को ऐसा करते देख महिला काफ़ी भाव हो गई, हाथ जोड़कर खड़ी हो गई। बाद में पीएम मोदी ने इस महिला से बातचीत भी की। भारत के पराग अग्रवाल जब ट्विटर के सीईओ नियुक्त किए गए तो ये एक देश के लिए काफ़ी गौरवशाली पल रहा। साल 2021 में बिजनेस जगत से आई ये खबर देश के कई लोगों का एक दिल जीतने वाली खबर साबित हुई। बता दें कि पराग अग्रवाल को 29 नवंबर 2021 को ट्विटर के सीईओ के पद से नियुक्त किया गया। आपको बता दें कि पराग अग्रवाल ने जैक डॉर्सी को सीईओ के पद पर रिप्लेस किया। पराग ने ट्विटर के साथ सॉफ्टवेयर इंजीनियर के तौर पर अपना करियर शुरू किया था और पिछले एक दशक से वह कंपनी से जुड़े हुए हैं। जब टोक्यो ओलंपिक में भारत को गोल्ड की कोई उम्मीद दिखती नजर नहीं आई, तब नीरज चोपड़ा ने सबके उम्मीद को गलत साबित कर देश को स्वर्ण पदक दिलाया। 7 अगस्त 2021 की इस तारीख को शायद ही कोई भारतीय भूल पाएगा। जैवलिन थ्रोअर में नीरज चोपड़ा ने ओलंपिक में भारत की झोली में गोल्ड दिया। ये पल हर भारतीय के दिल जीतने वाला था, जब भारत का राष्ट्रगान और भारतीय ध्वज सबसे ऊपर नंबर एक पर लहरा रहा था। नीरज चोपड़ा की इस कामयाबी पर पूरा देश जश्न में झूम उठा। प्रधानमंत्री मोदी ने सेना के जवानों के साथ दीपावली मनाने की अपनी परंपरा को बरकरार रखते हुए दीपों के उत्सव के अवसर पर जम्मू कश्मीर के नौशेरा सेक्टर में जवानों के साथ मुलाकात की। नौशेरा में सेना की चौकी पर मौजूद पीएम की तस्वीरें काफ़ी भावुक से भरी हुई थी। इन तस्वीरों ने देशवासियों का दिल हमेशा की तरह फिर एक बार जीता। अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडेन से मिलने जब पीएम मोदी अमेरिका पहुंचे तो भारत के लोगों ने वहां भी अपने देश के प्रधानमंत्री का शानदार स्वागत किया। इस दौरान पीएम मोदी ने लोगों से खुशी से हाथ मिलाए। जब इनकी वीडियो और तस्वीरें इंटरनेट पर वायरल हुई तो लोगों के कमेंट्स और लाइक्स की भंडार लग गई। व्हाइट हाउस में अमेरिका की वाइस प्रेसिडेंट कमला हैरिस से भी पीएम मोदी की तस्वीरें साझा की गई। पीएम मोदी ने अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन के साथ अपनी इस पहली द्विपक्षीय बैठक को उत्कृष्ट भी बताया था।
अगर आप भी लेना चाहते हैं देश दुनिया की तमाम जानकारी तो आज ही सब्सक्राइब करें हमारे चैनल को।